Hello everyone, welcome to this video. और मेरा नाम है aman Trivedi और इस video सीरीज़ में हम पढ़ रहे हैं vocabulary और पिछले कुछ वीडियोस से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं एंटोनिम्स के क्वेश्चन जो कि हमारे SSC CGL 2022 के टीयर वन और टीयर टू में पूछे गए हैं। एंड बिफोर we start, अगर आप हमारे बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। ये ऑफिसर्स बैच है, ये कंप्लीट पैकेज है एसएससी की तैयारी के लिए। तो अगर आप एसएससी की पूरी तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा अगला बैच हमारा जो है, अ, अगला बैच है हमारा जीएस का। इस बैच में अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। इस बैच में जीएस जो है वो कंप्लीट आपको इंग्लिश में पढ़ाई जाती है। ये बैच आपका बेस्ट है अगर आप एसएससी की पूरी तैयारी rbe के साथ करना चाहते हैं तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। इस बैच के थ्रू आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन एसएससी की हो जाती है। ठीक है, तो अगर इसमें आपको मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग, GK सारे सब्जेक्ट्स मिल जाते हैं, आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। इस बैच में आपको जीएस पढ़ाई जाती है इंग्लिश में। ये बैच जो है जीएस का ही है, इसमें आपको हिंदी में जीएस पढ़ाई जाती है, तो आप इसमें भी एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा ये द्रोणाचार्य बैच है 2.0, इसमें आपको मैथ्स और रीजनिंग दोनों का ही सब्सक्रिप्शन एक साथ मिलता है, तो इसमें भी आप एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा ये मेरा इंग्लिश का बैच है। In this batch I will be teaching English in English, so you can join this batch. And इस बैच में आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी पनिशिया बैच है, जीरो टू हीरो बैच है, इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें कंप्लीट इंग्लिश की प्रिपरेशन आपको मिल जाती है। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल है हमारा, इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल में आपको टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको सारे पीडीएफ मिल जाती हैं, सारे अपडेट्स मिल जाते हैं, सारी चीज़ें आपको एक जगह पे मिल जाती हैं। इसके अलावा आप ये वेबसाइट है हमारी, इस वेबसाइट से भी कोर्सेज देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो मोबाइल, लैपटॉप से या फिर डेस्कटॉप पे अगर आप कोर्स एक्सेस करना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट पे जाके हमारा कोर्सेज देख सकते हैं। ओके, या अगर आप पीडीएफ इस video की पर्टिकुलर video की डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप पेड क्लासेस में जा सकते हैं। ऐप डाउनलोड करना होगा उसके लिए पेड क्लासेस में जाएंगे, इंग्लिश के बैच में आप जाएंगे, व्यू डिटेल्स में जाएंगे। यहाँ पर दो सेक्शन आपको देखते हैं, पीडीएफ और इंग्लिश। यहाँ पे vocabulary के नीचे आपको एक सेक्शन मिलता है previous year vocabulary, previous year vocabulary. तो इसमें आप इसको इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आप सारे वीडियोस हमारे देख सकते हैं, पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, शुरू करते हैं। हमने पिछले video में कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, एक बार उनका रिवीजन करेंगे, then we will start the new. Rebellion हमने पढ़ा था, रेबेलियन का एंटोनिम हमने पढ़ा था लॉयल्टी। रेबेलियन मतलब होता है बागी, जो किसी के खिलाफ विद्रोह कर देता है। ठीक है, कू डिटाट, जैकरी और पुच मैंने तीन शब्द बताए थे, इनका मीनिंग मैंने आपको समझाया था कि इनका मतलब होता है आपका सेना का द्वारा तख्ता पलट कर देना। इसके अलावा ओबीडियंस, कंप्लायंस, एक्विसेंस, ये सारे हमने इसके एंटोनिम्स देख लिए थे। ट्रिवियल का मतलब मैंने तुच्छ बताया था, तो इसका एंटोनिम हो जाता है हमारा सीरियस इशू। ठीक है, इसके बाद में हमने ट्रिवियल के सिनोनिम्स देखे थे। कैजुअल का एंटोनिम यहाँ पर हमने आपको फॉर्मल बता दिया था। इसके बाद में हमने नेक्स्ट क्वेश्चन देखा था, कैजुअल के सिनोनिम्स देखे।
आफ्टर दैट हमने क्वेश्चन देखा कंसीट, कंसीट हॉटी घमंडी होता है तो एंटोनिम इसका मॉडेस्टी हो जाता है। रिवील करना, कंसील करना छुपाना, हिडन करना छुपाना। इसके अलावा कंसीट के एंटोनिम सिनोनिम्स हमने देखे थे vanity, narcissism, self adulation, egotist, egoism. Fertile का एंटोनिम हमने बैरन देखा था यहाँ पर, फीकंड इसका सिनोनिम हो जाता है, वेट गीला, एरिड का एंटोनिम हो जाता है। ठीक है, ये सारे एंटोनिम्स हमने देख लिए थे। ब्लेस्ड हमने बताया था, ब्लेस्ड का एंटोनिम हमने कर्स्ड देखा था। आफ्टर दैट हमने क्वेश्चन देखा था अपोज, अपोज का एंटोनिम हमने एनकरेज देखा था, किसी का मनोबल बढ़ाना। इसके अलावा हमने मोबाइल, मोबाइल का एंटोनिम हमने स्टैंडिंग देखा था। इसके अलावा हमने क्वेश्चन देखा था इनडिस्पेंसिबल, जिसके बिना कार्य नहीं चल सकता, जिसको रिमूव नहीं किया जा सकता है, विच इज इनडिस्पेंसिबल। विजिलेंट सतर्क है, सुपरफ्लुअस हमने पढ़ा था जिसके बिना काम चल सकता है, अनप्रेसिडेंटेड जैसा पहले नहीं हुआ है, रिलेंटलेस जो लगातार लगा रहे किसी काम में। अनप्रेसिडेंटेड का एंटोनिम हो जाता है फेमिलियर, क्योंकि जिसको आप जानते हो। लैकलस्टर मतलब lacking in performance, deranged mad, tarnished होता है किसी की छवि को खराब करना। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन हमें यहाँ से डिस्कस करना था। Regardless of their diversity, all flowers have a uniform function, the reproduction of the species through the reproduction of the species through the production of seed. तो इसका आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, कह रहा है कि डाइवर्सिटी का आपसे एंटोनिम पूछ रहा है। क्वेश्चन को देखिए और इसमें एंटोनिम बताइए। ऑप्शंस हैं आपके इक्विलिब्रियम, मेलेंकोली, यूनिफॉर्मिटी और एफिनिटी। देखिए एफिनिटी का मतलब क्या बताया था मैंने, एफिनिटी का मतलब होता है आपका इंक्लाइनेशन है, आपको कुछ पसंद है, आपकी लाइकिंग है, तो वो हो जाता है हमारा एफिनिटी। ठीक है, इक्विलिब्रियम क्या होता है, केमिस्ट्री में आप लोग इक्विलिब्रियम पढ़ते थे, इक्विलिब्रियम की स्टेट होती थी जहां पे चीजें इक्वल स्टेट में हो, बैलेंस होती थी, उसको इक्विलिब्रियम कहते हैं। मेलेंकोली, मोरोज हम पढ़ चुके हैं, मोरोज, सलन, डेसोलेट, डिप्रेस्ड, ये सारे हम पढ़ चुके हैं, मतलब उदासी, मनहूसियत टाइप का किस्म। एफिनिटी होता है लाइक, लाइकिंग, पसंद के लिए आ जाता है एफिनिटी। तो एंटोनिम क्या हो जाएगा, uniformity is the correct antonym हमारा हो जाएगा यहाँ पर। डाइवर्सिटी मतलब कहता है ना, sorry unity in diversity, India का, इंडिया के लिए कहा जाता है ना यूनिटी इन डाइवर्सिटी। तो इसका हिंदी, हिंदी तर्जुमा क्या हो जाता है, अनेकता में एकता। तो डाइवर्सिटी मतलब अनेकता, यूनिटी मतलब एकता। ठीक है, तो कह रहा है रिगार्डलेस ऑफ दियर डाइवर्सिटी, यानी कि अगर हम डाइवर्सिटी को इग्नोर करें तो सभी फ्लावर्स में एक यूनिफॉर्म फंक्शन होता है। क्या, reproduction of the species through the production of seed. ठीक है, यूनिफॉर्म फंक्शन क्या होता है कि reproduction of the species through production of seed. ठीक है।
अब यहाँ पर एक शब्द आया एफिनिटी, इसके सिनोनिम्स देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट वर्ड है, देखो जितने भी इंपॉर्टेंट शब्द हैं और जितनी भी vocab मैं यहाँ पे करवाए दे रहा हूँ, अगर आप सिर्फ इतना भी करके चले जाओगे तो भी आपके एग्जाम हॉल में यहाँ से वर्ड्स आपको एज इट इज मिल जाएंगे, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। एफिनिटी का मतलब क्या है? एफिनिटी का मतलब हो जाता है natural liking for and understanding of someone और समथिंग। किसी भी चीज के प्रति आपका झुकाव, आपकी पसंद किसी भी वस्तु के प्रति, ठीक है, या आपकी उसके प्रति समझ, क्या कहलाती है? Affinity. For example he had a special affinity with horses, यानी कि उसे घोड़े काफी ज्यादा पसंद है, ठीक है, हॉर्सेस काफी ज्यादा पसंद है। अब देखो एम्पैथी, मैंने आपको मैंने आपको सारे शब्द पढ़ाए थे, एक बार क्विक रिवीजन करते हैं। क्या क्या पढ़ा था हमने? हमने पढ़ा था एम्पैथी, हमने पढ़ा था सिंपैथी, हमने पढ़ा था अपैथी और हमने पढ़ा था एंटीपैथी। एम्पैथी मतलब क्या होता है? लाइकिंग, किसी के को आपको पसंद करना, आपको उसकी भावनाएं समझना। सिंपैथी होता है सहानुभूति, किसी की कुछ बुरा हो गया है तो आप उसके प्रति सहानुभूति रखते हैं। अपैथी हो जाता है इनडिफरेंट, मतलब उदासीन है, अच्छा बुरा कैसा भी हो फर्क नहीं पड़ता। एंटीपैथी मतलब हो जाता है एंटी मतलब अगेंस्ट, पैथी मतलब फीलिंग्स, तो एनिमोसिटी, हॉस्टिलिटी की वैमनस्यता का भाव हो जाता है एंटीपैथी, ठीक है। इल ब्लड, इसके लिए वैमनस्यता, हॉस्टिलिटी, इसके अलावा animosity, bad blood, malice. Malice आता है, मैलिस ध्यान से समझिए, मैलिस, मैलिस कहते हैं दुर्भावना को। मेरा, मेरे मन में उसके प्रति कोई मैलिस नहीं है, मतलब मेरे मन में उसके प्रति कोई दुर्भावना नहीं है, मैं उसका बुरा नहीं चाहता, that's called malice. Bad blood भी इसी सेंस में आ जाता है। To be daggers drawn, to be daggers drawn, ठीक है, लॉक हॉर्न्स, देखो to be daggers drawn, dagger क्या होता है? छोटा जो चाकू होता है दैट्स कॉल्ड डैगर्स ड्रॉन। तो डैगर्स ड्रॉन मतलब आपने चाकू निकाल रखे दोनों ने, मतलब लड़ने को तैयार बैठे हो, तो ये भी होता है लड़ने के लिए तैयार बैठा है। टू लॉक हॉर्न्स, हॉर्न्स मतलब क्या होता है? सींग। तो आपने कभी सड़क पे सांड लड़ते देखे हो तो उनके वो सींग लॉक कर लेते हैं, एक दूसरे के सींग फंसा लेते हैं। तो लॉक हॉर्न्स मतलब आपने सींग फंसा रखे हैं, नहीं कि आप लड़ाई के मूड में है। तो ये भी वैमनस्यता के सेंस में होता है, ये भी वैमनस्यता के सेंस में होता है, यानी एनिमोसिटी, दुश्मनी के सेंस में। और इनके एग्जैक्ट एंटोनिम क्या हो जाएगा? इसका एग्जैक्ट एंटोनिम हो जाएगा बरी द हैचेट। इसका एग्जैक्ट एंटोनिम हो जाएगा bury the hatchet, bury the hatchet.
ठीक है, ये हैचेट लिखते हैं, हैचे पढ़ते हैं, मीनिंग क्या होता है, ये बेसिकली कुल्हाड़ी या कोई काटने वाली चीज को कहते हैं। सो, उसको आपने बरी कर दिया, दफना दिया है। Mend fences, mend fences, make amends, ठीक है, रिकंसिलिएट, इसको यहीं पर देख लीजिए, रिकंसिलिएट मतलब समझौता कर लेना, ठीक है, ये सारे शब्द आप ध्यान रखेंगे। तो एम्पैथी देख लिया। रैपोर्ट, रैपोर्ट मतलब होता है उसकी ना रेपो अच्छी है, रेपो अच्छी मतलब लोगों से व्यवहार अच्छा है, उसकी लोगों से लाइजनिंग अच्छी है, रैपोर्ट है मतलब लोगों के प्रति झुकाव, पसंदी। सिंपथी भी इसके सिनोनिम में यूज किया जा सकता है, हालाँकि सिंपथी का अर्थ अलग है। अकॉर्ड या फिर एग्री एग्रीमेंट के लिए आता है, अकॉर्ड एक कार भी आती थी, अकॉर्ड एग्रीमेंट सहमति के सेंस में आता है। हार्मनी भी मतलब होता है there is harmony in the society, सामंजस्य बना हुआ है, हार्मनी है, सामंजस्य है। हार्मनी बैंड भी था एक। लाइकिंग मतलब पसंदी, ठीक है। फॉन्ड मतलब I am fond of music, I am fond of eating, आपको वो चीज बहुत पसंद है तो उस सेंस में आता है फॉन्ड। इंक्लाइनेशन टुवर्ड समथिंग मतलब आप उसके प्रति झुकाव है आपका। पार्शियलिटी हो रही है, पार्शियलिटी फॉर मतलब आपका, आप उसके प्रति <clears throat> पार्शियल हो, आप भेद, आप उसका अधिक साथ देते हो, पार्शियल हो उसके प्रति। पार्शियल को हिंदी में कहेंगे कि आप जैसे मान लीजिए दो लोग हैं, ठीक है, अब वो एक व्यक्ति आपके गाँव से है और एक व्यक्ति बाहर से, तो आप अपने गाँव वाले को ज्यादा मौके दे रहे हो, तो आप उसके लिए पार्शियल हो रहे हैं, ठीक है। पेंचेंट फॉर मतलब liking for, predilection towards, liking हो जाता है, ठीक। अब देखो एफिनिटी का सेंस दूसरे सेंस में, there is a semantic affinity. Semantic मतलब रिलेटेड टू लैंग्वेज, ध्यान दीजिए, सीमेंटिक रिलेटेड टू लैंग्वेज। जितना भी बोर्ड पे लिखा करूँ सब देखते जाया करो, क्योंकि सब कुछ इंपॉर्टेंट है जितना भी करा रहा हूँ, ठीक है। तो <clears throat> सीमेंटिक लैंग्वेज, हाँ, semantic affinity between two words यानी लैंग्वेज की अब यहाँ पर एफिनिटी का मतलब क्या हुआ, समानता, यहाँ पर इसका अर्थ हो गया सिमिलैरिटी, ठीक है। रिजेंबलनेस, रिजेंबलनेस का मतलब किसी के जैसा दिखना, you resemble your father. Resemble के साथ ध्यान रखिए कि लाइक नहीं आता, रिजेंबल के साथ में लाइक नहीं आता। यू रिजेंबल योर फादर यानी आप अपने फादर के जैसे दिखते हो। इसके लिए एक ईडियम याद रख लीजिए, chip off the old block, आया है एग्जाम में इस बार, chip off the old block, ठीक है, मतलब आप अपने पूर्वजों से सिमिलैरिटी रख रहे हैं। किनशिप, किथ एंड किन, एक शब्द होता है किथ एंड किन, यहाँ पर दिख रहा होगा I think, kith and kin का मतलब होता है सगे संबंधी।
ठीक है, किथ एंड किन मतलब सगे संबंधी, ठीक है, तो किनशिप हो गया। एनालॉजी के क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व करते हो रीजनिंग में, एनालॉजी में क्या समानता बता रहे होते हो। सिमिलिट्यूड, अग्रीमेंट, कंपैटिबिलिटी, आपकी और आपकी वाइफ में, आपके और आपके दोस्त में कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए, दोनों लोगों में समानताएं होनी चाहिए। कॉन्ग्रुइटी, कॉन्ग्रुइटी भी समानता के सेंस में आ जाता है। Parallelism, consonance, identity, identicalness, uniformity और इक्विवेलेंस, ठीक है, ये सारे सिनोनिम्स हैं, सबके इंडिविजुअल मीनिंग्स भी आप साथ ही साथ याद रखिए। अगर आप इनके नोट्स बना रहे हो तो अच्छी बात है, यदि नोट्स नहीं बनाते हो तो कहीं एटलीस्ट इनके या तो फिर प्रिंट आउट ले लिया करो। नोट्स बना लोगे ना तो मैं इतना कह सकता हूं कि जैसे ये दसवां video है तो इन दस video में अच्छी खासी कॉपी तुम्हारी भर जाएगी अगर सारे वर्ड्स के मीनिंग फटाफट लिखते जाओगे जैसे मैं बताते जाता हूं, ठीक है। अब इसमें अगला शब्द हमने देखा है मेलेंकोली। मेलेंकोली का मतलब क्या होता है? Feeling of pensive sadness typically with no obvious cause. देखो समझो, पेंसिव मूड क्या होता है? He is in pensive mood today. Pensive mood का अर्थ होता है थॉटफुल, ठीक है। पेंसिव मूड का मतलब हो गया, अब जैसे मैं कुछ, जैसे मैं अगर ऐसे चुपचाप बैठा हूं, कुछ ऐसे मुंह करके बैठा हूं, मतलब मैं कुछ सोच रहा हूं, राइट, मैं दिमाग में कुछ सोच रहा हूं, this is called pensive mood. So I am in pensive mood today. जब आप कुछ सोच रहे होते हो तो पेंसिव मूड कहलाता है, ठीक है। तो कह रहा है कि मतलब दुखी हो आप और कोई कारण नहीं, ऑब्वियस कारण नहीं है उसका, तो दैट इज कॉल्ड मेलेंकोली, मतलब मनहूसियत सी छाई हुई है, बस ऐसे मन नहीं अच्छा, दैट्स मेलेंकोली। तो सिनोनिम हो जाएगा sad, sorrowful, desolate, melancholic, mournful. Mourning किस सेंस में आता है? किसी की डेथ हो जाती है तो जो शोक होता है, that's called mourning has been announced, यानी कि तीन दिन तक शोक रहेगा, तो शोक के लिए आता है, ठीक है। और लैमेंट मतलब होता है रोना, विलाप करना, ठीक है, विलाप करना, किसी की मृत्यु पर रोना लैमेंटिंग कहलाता है, ठीक है। वाइन करना क्या होता है? बेवजह आप रो रहे हो, whining, she is whining now it is. Whining मतलब बिना मतलब में तुम रोया ही करते हो, ठीक है, दैट्स कॉल्ड वाइनिंग, ठीक है, कि यार नौकरी नहीं अच्छी है, यार पैसा नहीं मिल रहा, दैट्स वाइनिंग, ठीक है। लिग्यूब्रियस, ध्यान रखिएगा, लिग्यूब्रियस ग्लूमी है, इट्स वेरी एग्जैक्ट सिनोनिम है इसका। पेंसिव, थॉटफुल बता दिया। डिस्पोंडेंट मतलब उदास, डिजेक्टेड मतलब निराश, डिप्रेस्ड है, डिप्रेसिंग है, डाउन, डाउन हार्टेड है, डाउन कास्ट है, डिस्कॉन्सोलेट है, glum, sunk in, sunk in gloom, miserable, wretched. Miserable मतलब अघाबा, अभागा, रेच्ड मतलब भी अभागा। डिस्मल करेक्ट सिनोनिम है इसका। डिस्पिरिटेड मतलब उदास है, ये भी करेक्ट सिनोनिम है। डिस्करेज्ड है, लो इन स्पिरिट्स है, डिस्करेज्ड हो गया मतलब काफी उसका मनोबल टूट रखा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है आपको। इन डोल्ड्रम्स, इन डोल्ड्रम्स का मतलब हो जाता है।
इन डोल्ड्रम्स, ये ईडियम है आपका, ध्यान रखिए। इन डोल्ड्रम्स मतलब उदास होना, डिप्रेस होना। ब्लू, ये भी ध्यान रखेंगे, इन ब्लू उदास होना। रोज पता है, फ्यूनरल होता है आपका, फ्यूनरल कहते हैं आप, फ्यूनरल, फ्यूनरल हम कहते हैं आपका जो जो डेथ प्रोसेसिंग होता है, प्रोसेशन होता है पूरा, मृत्यु के बाद जो अंतिम संस्कार है, दैट्स फ्यूनरल। ओके, पाया, ये हो जाती है चिता, ठीक है, लिट द पायर, चिता को आग देना, ठीक है। इसके अलावा लिट द पायर हो गया, कॉफिन आपको पता है, एंड फायर हो गया, डेथ स्मेल हो गया, फ्यूनरल हो गया। श्राउड, श्राउड कहते हैं कफन को, ठीक है, श्राउड हम कहते हैं कफन, ठीक है। इसके अलावा क्रिमेशन, क्रिमेशन, ठीक है, क्रिमेशन अंतिम संस्कार, ठीक है, दैट्स कॉल्ड क्रिमेशन। एंड चलिए ठीक है, वोफुल आपको पता है, वोबीगॉन उदास, doleful, wistful, unhappy, joyless, heavy hearted, low spirited, sombre, defeatist, pessimist. Pessimist मतलब होता है निराशावादी, ठीक है, इसका एग्जैक्ट एंटोनिम होता है ऑप्टिमिस्ट, ठीक है, एंटोनिम हो जाएगा चीयरफुल और हैप्पीनेस। अरे जितना स्क्रीन पे लिखा है फटाफट नोट कर लीजिए, देन विल मूव है। ऑलराइट, इसके अलावा यहाँ पर ये पायर की स्पेलिंग सही कर लीजिएगा, पी वाई आर ई होता है, ठीक है। हाँ, इसके अलावा एक दो इंपॉर्टेंट वर्ड हैं, इनको ध्यान रखना है, एक है हर्स और एक है हेरसे, ठीक है। दो क्यों ये मैं अलग अलग लिखते रहा हूं, समझिए, दो इंपॉर्टेंट वर्ड हैं, इनको लिख लीजिए। एक इसको कहते हैं हर्स और ये हो जाता है हेयर से, ठीक है। अब देखो ये क्या हो जाता है, ये है आपका, यहां पर समझो ये हेयर से, हेयर मतलब सुना, से मतलब कहना, मतलब सुनी सुनाई बात कहना, इट्स बेसिकली र्यूमर, ठीक है। For example we can not make decision on the basis of hearsay, मतलब हो गया कि हम एक सुनी सुनाई बात पर डिसीजन नहीं ले सकते, ठीक है। तो हेयर से मतलब हो जाता है र्यूमर, सुनी सुनाई बात, ठीक है। होक्स भी होता है र्यूमर, र्यूमर का सिनोनिम, ठीक। अब हेयर्स क्या हो जाता है, ये देखो इसे हेयर से पढ़ेंगे पूरा और इसे हर्स पढ़ेंगे। हर्स क्या हो जाता है, a vehicle used to carry coffin at funeral, ठीक है। मतलब वह व्हीकल जो फ्यूनरल में कॉफिन कैरी करने के लिए इस्तेमाल होता है। कानपुर में जैसे कई गाड़ियां रखी रह, लिखी रहती हैं जिसमें लिखा रहता है लाश के वास्ते, तो वो डेड बॉडीज को कैरी करने के लिए वो कार वैगन वैगन यूज किया जाता है, व्हीकल यूज किया जाता है, तो उसे भी हेयर से कहते हैं। तो लाश के वास्ते अगर आपने गाड़ियां देखी हो उसमें ऊपर लिखा रहता है, वो भी हो सकता है। इसके अलावा एक और ईडियम आप कॉफिन से याद रख सकते हो, last nail in the coffin का मतलब हो जाता है कि ताबूत की अंतिम कील। जैसे non cooperation movement was the last coffin in the nail of, या World War Two was the last coffin in last nail in the coffin of British government, ठीक है, या ब्रिटिश रूल। इसके अलावा आप यहाँ पर ग्रेवयार्ड देख सकते हो, ग्रेवयार्ड, ठीक है, शमशान को कह देते हैं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। मेलनकोली, फोरलॉन, तीन आपके सिनोनिम है, मेलनकोली, फोरलॉन और मिजरेबल। ध्यान रखना है, मेलनकोलिक म्यूजिक हो जाता है, मेलनकोलिक थॉट्स हो जाते हैं, मेलनकोलिक आईज हो जाती है, मेलनकोलिक लेमेंट हो जाता है, मेलनकोलिक टेल हो जाती है। फॉरलॉन होप होती है, forlorn attempt, forlorn cry, forlorn lover and forlorn victim. Meaning same है बट जस्ट वर्ड्स अलग अलग यूज होते हैं, ठीक है। Miserable life, miserable failure, miserable existence, miserable experience, miserable conditions, ठीक है। तो इस इनको आप ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा पोलाइट। पोलाइट का आपसे एंटोनिम पूछ रहा है। ऑप्शन है आपके डिसेंट। डिसेंट आ जाता है कि कुछ अच्छा है, जैसे it was it was not very expensive but it was a decent car, ठीक है। तो डिसेंट आ जाता है सेंस में, कुछ डिसेंट है, अच्छी कार के सेंस, मतलब अच्छा है, इट्स वेरी गुड।
ठीक है, सिविल हो जाता है, सिनोनिम आ सकता है सिविल, इसका सिविल है मतलब सभ्य है, सिविल का अर्थ यहाँ हो जाता है सभ्य। ठीक है, सॉबर है मतलब जैसे इंटॉक्सिकेटेड है, नॉन ड्रंक है, इंटॉक्सिकेटेड नॉट ड्रंक है। ठीक है, ठीक है, एंटोनिम क्या हो जाएगा इसका? रूड, मतलब जो बदतमीज है, अब रूडनेस से बात करे, अच्छे से बात नहीं करता है। तो सॉबर आपका नॉट ड्रंक नॉट इंटॉक्सिकेटेड हो जाता है। इंटॉक्सिकेटेड मतलब हो जाता है इंटॉक्सिकेटेड टिप्सी, ठीक है, मतलब जो ड्रंक है, जिसने शराब पी रखी है, टिप्सी मतलब हल्की हल्की पी रखी है, दैट्स टिप्सी। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा रूड हमारा। अब यहाँ पे पोलाइट के सिनोनिम्स देखते हैं, बहुत आवश्यक है, एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, ध्यान से समझिएगा, जितने भी बताएं इनको ध्यान से समझना है। वेल मैनर्ड सुसभ्य है, सिविल होना, कर्टियस होना, रिस्पेक्टफुल होना, डेफरेंशियल होना। ध्यान दीजिए, ये वाला डेफरेंशियल होता है डेफर, ये एक होता है डिफर, डिफर मतलब डिफरेंस होता है, इसमें भेद है, और ये वाला डेफर है आपका सम्मान के सेंस में, तो डेफरेंशियल सम्मान करना। वेल बिहेव्ड, वेल ब्रेड, ठीक है, वेल ब्रेड भी हो गया मतलब जो अच्छे परिवार से आ रहा है। Gentlemanly, lady like, noun chapter में मैंने आपको पढ़ाया था जेंटलमैन अच्छे इंसान के लिए यूज होता है, उसी का एडजेक्टिव बना दिया। लेडी मतलब आपको बताया था अच्छी महिला के लिए यूज होता है, तो लेडी लाइक एडजेक्टिव बना दिया। शिवेलरस मतलब सुसभ्य, बहुत ही एलिगेंट। गैलेंट, गैलेंट होता है बहुत जो गैलेंट मतलब होता है गैलेंट्री अवार्ड्स मिलते हैं, मतलब साहसिक है, करेजियस है, उस सेंस में आता है गैलेंट। जेंटील है, जेंटल है। कल्टीवेटेड है, सुसभ्य है। ग्रेशियस है, सुसभ्य है। अर्बेन, ध्यान दीजिए अर्बन से अर्बेन बना है, अर्बन मतलब शहरी, तो पहले ये माना जाता था कि जो शहरी क्षेत्र के लोग हैं वो सभ्य हैं, तो अर्बेन उसी से वर्ड बन गया हमारा। वेल ब्रॉटअप यानी जिसका ब्रॉटअप अच्छे से किया गया है, जिसका पालन पोषण अच्छे से हुआ है। टैक्टफुल है, कंसिडरेट है, थॉटफुल है, डिस्क्रीट है, डिप्लोमेटिक है मतलब कूटनीतिक है, नीतिक है। Civilised, refined, cultural, cultured, sophisticated है मतलब सोफिस्टिकेटेड मतलब बहुत ही सोफिस्टिकेशन, बहुत अच्छे से प्यार से एकदम अच्छे से चीजें करता है। जेंटील, वेल मैनर्ड, पढ़ा पढ़ा है, एलिगेंट, कलर, कर्टली, कोर्टली, ठीक है। एंटोनिम हो जाते हैं रूड, इम्पोलाइट, सैवेज, अनसिविलाइज्ड, ठीक है। ब्रेजन।
ब्रैश, रैश, इन सब का भी हो जाता है, ये भी इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे बदतमीजी के सेंस। अब एंटोनिम देखते हैं फटाफट इसके। रूड है, रूड के सिनोनिम्स देखेंगे, रूड हो जाएगा इल मैनर्ड है, इम्पोलाइट है, ठीक है, डिसकर्टियस है, इम्पर्टिनेंट है, insolent, churlish, insolent, churlish, brazen, brash, impudent है, चीकी है, ऑडेशियस है, प्रिसम्पचुअस है, डिसरिस्पेक्टफुल है, इलब्रेड है, चर्लिश है, क्रैस, कर्ट, ब्रस्क, ब्लंट, ब्लंट होता है आपका, इज ब्लंट मतलब बहुत ही लठमार तरीके से बात कर रहा है, ungracious, graceless, brash, unpleasant, disagreeable, offensive, insulting, derogatory, disparaging, abusive, tactless, undiplomatic, uncomplimentary, unchivalrous, ungallant, ungentlemanly, unladylike, सभी में अन लगा दिया, एंटोनिम बन गया। एंटोनिम हो जाता है पोलाइट, सिविल और शिवलरस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्या था, number of tests conducted dropped further on Saturday with a total of 67,624 tests, of which 20% were the less precise rapid antigen test. Understand my point very well. If you read this line, what you understand? That this line has been taken directly from the newspaper. You can see this कि ये भाई साफ-साफ दिख रहा है कि रैपिड एंटीजन टेस्ट यानी कि इसको कहां से लिया गया है, किसी न्यूज़पेपर से इन्होंने लाइन, लाइन उठा ली है। एग्जैक्टली, एग्जैक्ट किसी भी न्यूज़पेपर की हेडलाइन या किसी भी न्यूज़पेपर का एक्सर्प्ट है जिसमें इन्होंने प्रिसाइज वर्ड यूज किया है और आपसे एंटोनिम पूछ रहा है। अब मैं आपसे रोज कहता हूं ये बात कि बच्चा न्यूज़पेपर पढ़ो, क्या करो, न्यूज़पेपर रीड करो, ठीक है। क्यों करो? अब कर न्यूज़पेपर रीड करने को बोलता हूं तो तुम लोग दुनिया भर के टेलीग्राम ग्रुप्स, दुनिया भर की वेबसाइट, दुनिया भर के वीडियोस देखने लग जाते हो कि सर वो फलानी वेबसाइट है, वो टेलीग्राम पे एडिटोरियल देती है, वो वाले देख लें, सर वो ढिमाका चैनल है, उस चैनल पे फलाने सर ये पढ़ा रहे हैं, वो देख लें। अरे भैया तुम्हें करने में क्या दिक्कत है, हैं? 4 5 10 रुपए का अखबार पढ़ के तुम खरीद के तुम्हें पढ़ने में क्या समस्या आ रही है? अरे किसी टेलीग्राम चैनल का, किसी video, किसी की हेल्प लेनी है कुछ दिन के लिए ले लो, कि जिंदगी भर बैसाखी लेके चलोगे? हम्म, बैसाखी की आदत पड़ती जा रही है, मतलब वो 200-300 रुपए वहां खर्च दो, अगला आदमी पढ़ रहा है, हम ईयरफोन लगा के सुन रहे हैं, वो ऑडियो भेज दे रहा है टेलीग्राम पे, तुम ऑडियो पे मत सुन रहे हो, तुम्हारी अंग्रेजी अच्छी हो गई। बेटा ऐसे अंग्रेजी अच्छी होनी होती सबकी हो जाती, ठीक है। वो कोर्स कितने लोग ले रहे हैं तुम देखना, और सबकी अच्छी हो रही है तो फिर तुम्हें उनके आगे कैसे निकलना है ये भी सोचो। है? एग्जाम में 4,000, 5,000, 10,000, 15,000 से वैकेंसी ज्यादा नहीं आएंगी इस बार। तुमको एक अपनी चाहिए, उसके लिए क्या करोगे? जो बाकी के बच्चे तैयारी कर रहे हैं उससे एक कदम आगे होना है ना तुम्हें। कंपटीशन है, क्वालिफाइंग एग्जाम तो है नहीं कि भैया 10% पैंतालीस परसेंट पे पास है, 45% नंबर लाने हैं, चाहे सब पढ़े जैसे। मेहनत करो, ये शॉर्टकट्स की तलाश में रहोगे शॉर्टकट ही मिलेगा।
ठीक है, न्यूज़पेपर रीड करो, एज इट इज लाइनें आपको अखबार में मिलेंगी, वहाँ प्रिसाइज जैसे शब्द रोज देखोगे, क्वेश्चन कभी गलत ही नहीं होगा। लेकिन जब न्यूज़पेपर पढ़ोगे नहीं, किसी एक पीडीएफ के भरोसे रहोगे, वो एडिटोरियल दे देगा, चार लाइनें वहीं पढ़ ली तुमने, उतने में तुम्हारा हो गया। कल को जब ये ऐसी लाइनें मिलेंगी, चलो ये तो बहुत ही बेसिक सी चीज है, बट इसको अगर डिफिकल्ट बना के वो पूछेगा तो मैं पल्ले नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ तो इसके ब्रैकेट में मीनिंग लिखा नहीं होगा या नीचे वाली लाइन पेज में लिखा नहीं होगा, और खुद से तो कभी तुमने मेहनत की नहीं है। तो ध्यान से समझो, पढ़ो। अकबर मैं कह रहा हूं न्यूज़पेपर रीड करो तो करो, ये शॉर्टकट्स के चक्कर में पड़े रहोगे, पड़े रहो। समझ में मेरी बात का मुझे पता है ये बताने के बाद भी असर नहीं पड़ने वाला है, लेकिन अगर इस बताने के बाद चार बच्चे भी अपना अखबार लेके पढ़ने लग गए तो मैं अपने इसको सफल मानूँगा। चलो, प्रिसाइज मतलब क्या होता है? एग्जैक्ट, कह रहा है लेस प्रिसाइज एंटीजन टेस्ट हो रहे हैं, मतलब जो प्रिसाइज नहीं है, एग्जैक्ट नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो ऑप्शन है rough, adequate, inevitable, complicated. Complicated मतलब मुश्किल, कॉम्प्लेक्स से बना हुआ शब्द है ये, ठीक है। इनएविटेबल, ध्यान दीजिए एविटेबल, ठीक है, जिसे टाला जा सकता है। इनएविटेबल, इन लग गया मतलब नॉट, तो इनएविटेबल का मतलब हो गया which can not be avoided. One word में आता है which can not be avoided, ठीक है, जिसे अवॉइड नहीं किया जा सकता है। तुमको तो इतना आलस है कि आप में से काफी लोग तो वीडियो रोज रोज नहीं देख रहे, कौन देखे, ये आलस ही है इतना। चलो, इनएविटेबल मतलब हो जाता है जिसे अवॉइड नहीं किया जा सकता, एडिक्वेट प्रचुर मात्रा में, तो आंसर हो जाएगा रफ, क्योंकि प्रिसाइज मतलब एग्जैक्ट, रफ नहीं, एग्जैक्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। प्रिसाइज मतलब मैंने क्या बताया, exact, accurate, correct, error free, pin point, exact, specific, detailed, explicit, ठीक है, क्लियर कट, अनएम्बिगुअस। एम्बिगुअस, एम्बी समझिए, समझिए, रूट वर्ड है हमारा एम्बी, मतलब हो जाता है टू, ठीक है, एम्बीवैलेंट, एम्बिगुअस, ठीक है, एम्बीडेक्स्टर, एम्बीडेक्स्ट्रस, ठीक। तो एम्बिगुअस मतलब क्या हो जाता है? एम्बी मतलब मैंने आपको टू बता दिए, गुअस मतलब मीनिंग, तो एम्बिगुअस मतलब हो गया कि द्विअर्थी, you are talking, it was unambiguous. Ambiguous मतलब डबल मीनिंग।
अब जो चीज डबल मीनिंग है वो अनक्लियर भी है, स्पष्ट नहीं है, अनक्लियर है, ठीक है, स्पष्ट नहीं है, ठीक है। डेक्स्टर रूट वर्ड है हमारा डेक्स्टर। डेक्स्टर का मतलब हो जाता है आपका किसी कार्य में निपुण होना, अडेप्ट होना, स्किल्ड होना, ठीक। एमबी मतलब टू, ओयूएस लगा तो एडजेक्टिव बना, मतलब ऐसा व्यक्ति जो राइट हैंड से भी लिख सकता है, लेफ्ट हैंड से भी लिख सकता है। One who is skilled with both hands, one who is skilled with both hands, ठीक है, वो हो जाता है हमारा एम्बीडेक्स्ट्रस, जैसे थ्री इडियट्स का वायरस। और एम्बीवैलेंट मतलब हम एम्बीवैलेंट अबाउट इट, आपके दो मन हो रहे हैं, कभी मन करता है जाओ, कभी मन करता है ना जाओ, दैट्स कॉल्ड एम्बीवैलेंट, ठीक है, क्लियर। मेटिकुलस होता है दक्ष, बहुत ही किसी कार्य में बहुत अच्छा है, very very good about at something. Close, strict, definite, particular, express, minute and faithful, ठीक है। Exact, particular, very specific, actual, distinct, meticulous, careful, exact, scrupulous, punctilious, ध्यान रखिए punctilious, conscientious, particular, exacting, methodical, strict, rigorous, mathematical, scientific. Antonym हो जाते हैं imprecise, inadequate, inaccurate, distinct, loose, inaccurate, careless. Okay, चलो अगला वर्ड है हमारा a few chocolates were left after the Halloween's trick or treat fair. Halloween में अगर फ्रेंड्स देखा हो तो ट्रिक और ट्रीट वो पूछते हैं, ट्रिक और ट्रीट। तो आ, कुछ चॉकलेट लेफ्ट थी मतलब छूटी थी, तो छूटी थी मतलब नहीं छूटी थी, तो राइट हो गया, राइट। अब देखो यहाँ पर आपका ये अच्छा क्वेश्चन है, है तो बहुत आसान क्वेश्चन, तो बहुत ईजी है, बट अच्छा है किस सेंस में? अच्छा है इस सेंस में कि ऑप्शन मतलब थोड़े से इन्होंने ट्रिकी दिए हैं। कह रहा है इसमें कि a few chocolates were left after the Halloween trick or treat fair. अब अब अगर आप देखो लेफ्ट का एग्जैक्ट एंटोनिम राइट भी हो सकता है, लेकिन वो तब हो सकता है जब वहां पर उसका मीनिंग एडजेक्टिव के सेंस में हो, डायरेक्शन बता रहा हो, वो यहाँ नहीं है तो राइट नहीं होगा। प्रेजेंट, स्टेट या फिनिश्ड, तो स्टेट तो बचना ही हो गया सेंस में हो गया, प्रेजेंट बचने के सेंस में हो गया, तो एंटोनिम हमारा क्या हो गया, फिनिश्ड, ठीक है। एंटोनिम हो जाता है हमारा फिनिश्ड, क्योंकि यहाँ पर इसका मतलब कि खत्म हो गई, उसने कहा बच गई, उसने कहा खत्म हो गई, फिनिश्ड इज द करेक्ट, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा एम्बिशन, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ लोग कहेंगे सर एमबी आ रहा है टू होना चाहिए, नहीं, ये आपका टी आई ओ एन आपका पूरा सफिक्स है, एमबी आपका पूरा अपने आप में यहाँ वर्ड है, इसका मतलब हो जाता है पैशनेट होना किसी कार्य को लेकर, ठीक है। लेजीनेस, एंजाइटी, ऑब्जेक्ट और इंटेंट। इंटेंट मतलब कई बार कहा जाता है ना कि आप इंटेंट तो नहीं दिखाई, जैसे कई बार आप धोनी के लिए कहा जा रहा था अपने रिटायरमेंट के आने आते समय इंटेंट नहीं दिखाया आपने, इंटेंशन नहीं दिखाई, मंशा नहीं दिखाई, तो इंटेंट क्या है, मंशा।
Just a minute. Intent हो जाता है मंशा, ऑब्जेक्ट करना, विरोध करना, ठीक है, एंजाइटी परेशानी, एंटोनिम हो जाएगा हमारा लेजीनेस, आलस, ठीक है। एम्बिशन मतलब क्या बताया, उत्साह है आपके अंदर कुछ करने का, कुछ कर गुजरने का। तो एंटोनिम सिनोनिम है हमारे ड्राइव, डिटर्मिनेशन, दृढ़ निश्चय, डिजायर, इच्छा, enterprise, initiative, eagerness, motivation, enthusiasm. कई बार हम लोग जब से क्लासेस शुरू किए एंथुजियाज्म बहुत बार पढ़ चुके हैं। Zeal, zest, fervour, commitment, a sense of purpose, longing, इच्छा, अर्निंग, इच्छा, हैंकरिंग, इच्छा, एस्पायरेशन। आप लोग क्या हो, एस्पायरेंट्स हो, क्यों आप चाहते हो एग्जाम क्लियर करना, एस्पायरेशन है, इच्छा है कुछ करने की। इंटेंशन होना, गोल होना, aim, objective, purpose, intent, plan, scheme, mission, calling, vocation, ठीक है, desire, wish, target and dream या होप, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये इसका सिनोनिम हो जाता है एम्बिशन का इंटेंट। अगला क्वेश्चन कह रहा है the WHO is issued a statement on Sunday morning that the the Omicron variant of coronavirus may appear to be less severe, it should not be dismissed as mild. तो अब क्लियरली दिख रहा है यहाँ पर क्या, ये सा, ये लाइन भी न्यूज़पेपर से एज इट इज कॉपी की गई है, तो मतलब अखबार से ही क्वेश्चन बन रहे हैं, ध्यान से समझिए इस चीज को। कह रहा है कि डब्ल्यू एच ओ की जो ने स्टेटमेंट इशू किया संडे मॉर्निंग को कि यद्यपि ओमिक्रॉन वेरिएंट जो है कोरोना वायरस का वह लेस सीवियर है, मतलब कम खतरनाक है, इट शुड नॉट बी, लेकिन इसको माइल्ड कह के डिसमिस नहीं किया जा सकता है। तो ऑप्शंस हैं विदर्ड, ठीक है, सिक, वोरेशियस और जेंटल। अब देखो सिंपल सी बात है, विदर्ड मतलब होता है कली वगैरह का मुरझाने के सेंस में, सिक मतलब बीमार, वोरेशियस हम पढ़ चुके हैं जो लालची है, वोरेशियस ईटर बहुत खाता है, जेंटल होता है हम्बल आपका। तो एंटोनिम हमारा यहाँ सिंपली क्या हो जाएगा, जेंटल होना, हम्बल होने के सेंस में, not less gentle, less gentle इसका एग्जैक्ट एंटोनिम आ जाएगा, ठीक है। तो विदर्ड होता है किसी प्लांट का ड्राई और शिवल होना, पत्तियों का मुरझाना, सिकुड़ जाना। देखो ऐसे केसेस में अगर आपको एंटोनिम पता करना है, तरीका सिंपल सा है, शब्द को वहां रखते जाओ। लेस वोरेशियस उल्टा मीनिंग नहीं आ रहा है, लेस जेंटल उल्टा मीनिंग आ रहा है, तो जेंटल सही शब्द है, ठीक है। वोरेशियस हम कई बार देख चुके हैं। वोरेशियस समझते हैं, वोरेशियस मतलब क्या है, जो बहुत खाने की इच्छा रखता है, लालची है वो खाने को लेकर। तो ये क्या है, इनसैटिएबल है। सैटिएट करना मतलब होता है किसी को तृप्त करना, किसी को संतुष्ट करना, ठीक है। तो insatiable, unquenchable, quench the thirst, quench your thirst.
ठीक है, मतलब प्यास बुझाने के सेंस में, तो क्वेंच होता है बुझाना, प्यास बुझाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अनअपीजेबल, अपीज करना किसी को मतलब किसी को खुश करना, अपीज करना मतलब किसी को खुश करना, तो अनअपीजेबल जिसे खुश नहीं किया जा सकता है। प्रोडिजियस, अनकंट्रोलेबल, ओमनीवोरस, ओमनीवोरस मतलब मैंने आपको पढ़ाया था हर्बीवोरस जो वेजिटेरियन है, कार्निवोरस जो नॉन वेजिटेरियन है, ओमनीवोरस जो सब कुछ खा लेगा। कंपल्सिव है, ग्लटनस है। अब ग्लटन जो है वो दोनों में ग्लटन है पेटू, ये है बहुत ईट, खाने को लेकर बहुत ज्यादा लालची है, ग्लटन पेटू बहुत खा लेता है वो। ग्रीडी है, अब देखो जो कि खाने को लेकर लालची तो ग्रीडी भी है, रेपेशियस भी है, एंथुसियास्टिक भी हो जाएगा ये। Eager, keen, avid, desirous, craving, craving हो रही है मतलब मुझे बहुत कस के मन कर रहा है ना, crave, I am craving for the success, आप तड़प रहे हो, तो क्रेव मतलब हो जाता है तड़पना किसी चीज के लिए। हंग्री भूखा, रेवेनस, एवरीशियस, ये इसी से मिलता जुलता वर्ड है, ध्यान, ध्यान दीजिए। एवरीशियस, एवरीशियस भी ग्रीडी है, लेकिन ये पैसे के लिए ग्रीडी है या मटेरियल गेन, मतलब एवरीशियस पैसे को लेकर ग्रीडी होगा, किसी भी चीज को वेल्थ या फिर मटेरियल गेन को लेकर बहुत ही लालची है, दैट्स कॉल्ड एवरीशियस। ठीक है। Built by King Narasimha Dev of the Narasimhadev first of the Eastern Ganga dynasty from 1238 to 1250 CE, the 13th century late style Kalingan temple forms part of the Golden Triangle of Odisha along with Puri and Bhubaneswar and attracts tourists, uh, pilgrims and history and art lovers. देखिए एक बात समझिए, जैसे मैंने अभी पिछले थोड़ी देर पहले कहा कि अखबार पढ़िए, तो अखबार पढ़ने, अब जैसे ये लाइन सेंटेंस है, हो सकता है ये सेंटेंस अखबार से ना हो, तो कहो कि अब इसके लिए सर क्या करें? अरे भाई अखबार पढ़ने से ये नहीं होगा कि तुम्हें वही जो पढ़ा हुआ शब्द मिल जाएगा, नहीं, ऐसा कतई नहीं होगा। लेकिन होगा क्या कि आप उसके लिए तैयार रहोगे, एटलीस्ट आपके लिए कुछ नया नहीं होगा। जो आपने घर में रोज पढ़ रहे थे वही चार लाइन अखबार में लिखी मिल जाएंगी, तो आपके लिए नयापन नहीं होगा। और एग्जाम हॉल में जब प्रेशर बनता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर आपके ऊपर होता है, चूंकि कम समय में ज़्यादा चीज़ें करनी होती हैं, तो वहां पर वो चीज़ें आपको हेल्प करेंगी, ये फायदा होता है। अदरवाइज चीज़ें तो आपको वही मिलनी है जो वहां पर नहीं मिलेगा, और हो सकता है वो सेंटेंस ना पढ़ो, लेकिन you will be familiar with it at least, ठीक है, आपके लिए अनप्रेसिडेंटेड नहीं होगा कम से कम, है कि नहीं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। अट्रैक्ट्स पूछ रहा है, ऑप्शंस हैं एलुसिडेट्स, डिटर्स, श्राउड्स और एम्बॉडीज।
तो अब यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा? अट्रैक्ट्स का एंटोनिम पूछ रहा है, देखिए वो अट्रैक्ट मतलब क्या होता है? आकर्षित करना। ऑप्शंस में हमारे रखे हुए हैं एलुसिडेट करना। एलुसिडेट मतलब होता है एक्सप्लेन करना किसी चीज को, डिटर करना मतलब रोकना, श्राउड मतलब बताया, श्राउड्स मतलब मैंने बताया आपको ढकना किसी चीज के सेंस में आ जाएगा। एम्बॉडीज मतलब होता है जैसे क्लियर एग्जाम्पल होना उस सेंस में आएगा, किसी चीज को एम्बॉडी कर लेना, जैसे Mahatma Gandhi was the embodiment of non violence. तो अब अट्रैक्ट करना मतलब होता है किसी को पासफुल आकर्षित करना, डिटर करना मतलब अपकर्षित करना, तो आंसर हो गया हमारा डिटर करना। ठीक है, तो आंसर हो जाता है हमारा डिटर। हमने पढ़ा है अट्रैक्ट आवश्यक शब्द है, इसको ध्यान से पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स है इसके। किसी को एंटाइस करना, entice, allure, lure, tempt, charm, कुछ सिनोनिम्स ध्यान रखिए, entice, allure, lure, tempt, charm. ठीक है, विन ओवर, वू कर लेना, वू करना जैसे ही वूड हिम, जैसे हिंदी में बोलते हैं ना ये पटा लिया, तो उसको वू करना कह सकते हैं। इंचैंट करना, मंत्रमुग्ध कर देना, एंट्रांस करना, मेस्मराइज कर देना, मंत्रमुग्ध कर देना, एंट्रांस, हिप्नोटाइज कर लेना, किसी को सम्मोहित कर लेना, स्पेल बाइंड कर देना, मंत्रमुग्ध कर देना, कैप्टिवेट करना, मंत्रमुग्ध कर देना, बिगाइल मंत्रमुग्ध कर देना, बिविच कर लेना, सिड्यूस करना, इसमें सेक्सुअली किसी को आकर्षित करना, डैजल करना, टेंटलाइज करना, इनविगल करना, फैसिनेट करना, बहुत ज्यादा प्रभावित कर दिया, fascinate, I was fascinated by your performance, enthralled, ठीक है, रिवेट, ये सारे एक्साइट, टिटलेट, टिटलेट करना मतलब किसी को आकर्षित करना, अराउज करना, ठीक है, स्टिमुलेट करना, भावनाओं को जागृत करना, स्टिमुलेट करने के लिए आता है। टिकल समवन्स फैंसी, इडियम ध्यान रखेंगे, tickle someone's fancy, turn on करना ये सेक्सुअली आता है, light someone's fire, float someone's boat, make someone's mouth water, इन सब का मतलब हो जाता है आपका, इन सभी का अर्थ हो जाता है आपका किसी को आकर्षित कर लेना। ठीक है, जस्ट क्या हुआ है, हाँ, क्या तो ये इसका अर्थ नहीं होगा, चलो सारे ही हटा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ये एंटोनिम आएगा बेसिकली। ठीक है, तो जितने सिनोनिम्स यहाँ लिखे हैं इंपॉर्टेंट है सारे, entice, allure, tempt, enthral, captivate, कैपिटुलेट, सॉरी कैपिटुलेट नहीं, fascinate, enthralled, hypnotise, mesmerise, spell bind करना, एन्चैंट करना, एंट्रांस करना, charm, win, woo, win over, woo, tickle someone's fancy, turn on someone's fire, turn on, lit, light someone's fire, float someone's boat, make somebody's mouth water. ठीक है, डिटर करना, इसका एंटोनिम है डिटर करना मतलब होता है किसी को रिपेल करना, दूर ढकेलना, एक तरीके से आकर्षित ना करना। तो एंटोनिम हो जाए, मीनिंग हो जाता है डिस्करेज करना किसी को कुछ करने से, उनके अंदर कुछ डाउट या कुछ फियर पैदा करके, किसी को कुछ कार्य करने से रोकना, उनके अंदर उस चीज को लेकर डाउट पैदा कर दो या डरा दो, उसे कहते हैं डिटर कर दिया। तो सिनोनिम हो जाएगा पुट ऑफ करना, मतलब होता है किसी चीज को पोस्टपोन करना, डिस्करेज करना, डिसुएड करना मतलब किसी को ना मनाना, स्केयर करना डराना, वॉर्न धमकी देना, कॉशन मतलब किसी को सतर्क करना, डिसहर्टन करना किसी को डिस्करेज करना, डिमोरलाइज करना किसी का मॉरल डाउन करना, डॉन्ट करना मतलब डराना, ठीक है, इसी से बन जाता है इसका डॉन्ट करना मतलब डराना, इसी से इसका बनता है एंटोनिम डॉन्टलेस यानी जो डरता नहीं है। फ्राइटन करना मतलब होता है किसी को डराना, ठीक है, अनर्व करना डराना, इंटिमिडेट करना डराना धमकाना। इसका दूसरा मीनिंग के तहत एंटोनिम सिनोनिम्स हो जाते हैं प्रिवेंट करना, stop, avert, nip in the bud. Nip in the bud मतलब किसी बड मतलब कली, किसी चीज को कली को आपने मतलब फूल को कली के जब बन रही थी तभी आपने तोड़ दिया, यानी कि जब वो जन्म ले रहा हो तभी खत्म कर देना। Fend off, turn aside, stave off, ward off, block करना, इंटरसेप्ट करना, जैसे मिसाइल जा रही है उसे इंटरसेप्ट कर रहे हो, बीच में काट रहे हो, इंटरसेप्ट करना। हॉल्ट करना, arrest, check, stay, keep, hinder, impede, hamper, obstruct, बाधा, बाक, बॉक, फॉइल, थॉट, ऑब्विएट, मिटाना, फ्रस्ट्रेट करना, कॉन्ट्रैक्ट करना, इनहिबिट, होल्ड बैक करना, किसी को रोकना, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा लेबोरियस। लेबोरियस का आपसे एंटोनिम पूछ रहा है लेबोरियस। लेबोरियस मतलब होता है जो लेबर, लेबर से बना। लेबर क्या करता है? मेहनत करता है, फिजिकल वर्क करता है, मेहनत करता है। ओयूएस लग गया एडजेक्टिव, यानी कि जो मेहनती है। तो although gardening is a laborious job, यानी गार्डनिंग जो है काफी मेहनती जॉब है, but it gives some boundless joy, यानी कि असीमित जॉय, स्ट्रेनुअस हैप्पीनेस, बहुत अधिक happiness, immense satisfaction, and I like this facile activity, ठीक है। तो बढ़िया बढ़िया शब्द इसमें पूरे में लिखे हुए हैं आपके, ठीक है। तो बाउंडलेस मतलब हो गया फैसाइल, स्ट्रेनुअस और इमेंस। लेबोरियस आपसे पूछ रहा है। अब यहाँ पर क्या लिखा है? I like this facile activity. Boundless मतलब असीमित हो गया, इमेंस अधिक के सेंस में हो गया, स्ट्रेनुअस अधिक के सेंस में ही हो गया। तो एंटोनिम हमसे पूछ रहा है तो एंटोनिम क्या हो जाएगा?
फैसाइल, क्योंकि इसका मतलब भी अनलिमिटेड था, ये भी अधिक, ये भी अधिक, एक ही बच रहा है, हो गया हमारा फैसाइल। फैसाइल का मतलब हो जाता है ignoring the true complexities of an issue और सुपरफिशियल मतलब हल्की फुल्की, सुपरफिशियल सतही हल्की फुल्की एक्टिविटी है, ठीक है। सो बाउंडलेस हो जाता है अनलिमिटेड, इमेंस, स्ट्रेनुअस, रिक्वायरिंग और कॉजिंग ग्रेट एफर्ट और एक्सर्शन, बहुत मेहनत वाला, ठीक है। और इमेंस मतलब बहुत अधिक, तो फैसाइल करेक्ट एंटोनिम में मतलब हो गया कि एक जो जिसमें जो उसकी ट्रू कॉम्प्लेक्सिटीज हैं, जो सही असली समस्याएं हैं, उनको इग्नोर करते हुए सुपरफिशियल, सुपरफिशियल तरीके से, शैलो तरीके से, सतही तरीके से। लेबोरियस के सिनोनिम्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। आर्डस, एसिडुअस, लिखा है कि नहीं लिखा है, मैं लिख देता हूं, एसिडुअस, सेडुलस, इन सभी का मतलब होता है मेहनती। Arduous, hard, heavy, difficult, strenuous, gruelling, gruelling task, थका देने वाला, ठीक है। Murderous, punishing, exacting, tough, formidable, onerous, burdensome, back breaking, trying, uphill task, मुश्किल टास्क, ठीक है। इसी में आप लिख सकते हो, हमने जो पढ़ा है हरकुलीन टास्क, मुश्किल टास्क, ठीक है, relentless task, stiff, challenging task, Herculean task, tiring, fatiguing, थका देने वाला, एग्जॉस्टिंग, थका देने वाला, वियरिंग, थका देने वाला, टैक्सिंग, थका, एनर्वेटिंग, थका देने वाला, डिमांडिंग, वियरिसम, टीडियस, बोरिंग और एक्सम, इन सब का मतलब हो जाता है थका देना। एक्सम मतलब जो आपको एनॉय कर दे, गुस्सा दिला दे, ठीक है। तो laborious, assiduous, sedulous, hard, difficult, strenuous, gruelling, murderous, इसके अलावा punishing, burdensome, back breaking, uphill, relentless, stiff, challenging, Herculean, tiring, fatiguing, exhausting, wearying, taxing, enervating, demanding, ठीक है। एक वर्ड है ग्रूलिंग, इसी से एक और शब्द होता है ग्रिलिंग। देखो ग्रिल करना है कि कई सारे अर्थ हैं। एक तो ग्रिल होता है बार, बारबेक्यू पे आप ग्रिल करते हो कोई चीज, तो एक वो ग्रिलिंग होगी जो खाना पकाने में ग्रिलिंग की जाती है। इसके अलावा किसी को रोस्ट करने के लिए भी आ जाता है ग्रिल करना, रोस्ट करना भी वही ग्रिलिंग है, मतलब रोस्ट करना मतलब जैसे बैंगन रोस्ट किया, पकाया, उसको ग्रिल किया, वही एक बात हो गई। किसी व्यक्ति को रोस्ट किया जो कैरी मिनाती करता है, तो वो हो गया रोस्टिंग, उसी को ग्रिलिंग कह सकते हैं। इसके अलावा ग्रिल करने का मतलब पूछताछ करना भी होता है, इंटेरोगेशन, ठीक है, इंटेरोगेशन पूछताछ, ठीक। आगे बढ़ते हैं, डिस्पैच।
मतलब अब ये तो बहुत कॉमन वर्ड है एग्जाम, मतलब डेली या लाइफ में आप देखते रहते हो, अमेज़न से कुछ ऑर्डर किया, your your courier has been dispatched, मतलब वहाँ से निकल चुका है, डिस्पैच कर दिया गया है। एक्वायर करना मतलब होता है कुछ हासिल कर लेना, ठीक है। डिलीवर करना वहाँ पहुँच गया। बुलेटिन होता है आपका, जो बुलेटिन पॉइंट्स मतलब बुलेट पॉइंट्स लिखे जाते हैं, बुलेटिन आपका डेली अखबार न्यूज़ आती है वो। ट्रांसमिट करना कुछ फैलाना, तो डिस्पैच करना मतलब कुछ निकल गया, तो एंटोनिम हमारा क्या हो जाएगा, एक्वायर कर लेना, हासिल कर लेना, ठीक है। एंटोनिम हो जाएगा हासिल कर लेना। सिंपल है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है। डिलीवर करना पता है, एक्वायर करना आपको पता है, इसमें कुछ सच मतलब एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। अगला शब्द है हमारा हम्बल। हम्बल मतलब क्या हो जाता है, जो बहुत ही, लेकिन इसका एंटोनिम ध्यान से यहाँ मत मार्क करिएगा, ध्यान रखिएगा। डिस्पैच करना मतलब कुछ आपका जैसे कोरियर निकल गया, एक्वायर मतलब आपने हासिल कर लिया है, ठीक है। डिलीवर करना एंटोनिम नहीं हो सकता, क्योंकि डिलीवर में भी आप डिलीवरी ही कर, आप ही दे रहे हो, एक्वायर में आप ले रहे हो, करेक्ट। डिस्पैच में आपसे जा रहा है, एक्वायर में आपके पास आ रहा है, तो एग्जैक्ट एंटोनिम हो गया, ठीक है। ये ध्यान रखना है। एक्वायर नॉलेज, एक्वायर आप इस्तेमाल करते हो नॉलेज के सेंस में, कुछ आपने हासिल किया, जैसे प्रॉपर्टी एक्वायर कर ली, बिल्डिंग एक्वायर कर ली, कंपनी एक्वायर कर ली, तो एक तो वो हो जाता है। इसी से बनता है नॉन नाउन इसका एक्विजिशन, लैंड एक्विजिशन बिल आया था, भूमि अधिग्रहण, एक्विजिशन क्या हो जाता है, अधिग्रहण, भूमि अधिग्रहण बिल आया था, करेक्ट। एक्वायर पता हो गया। गैदर होता है इंफॉर्मेशन, गैदर आप क्या करते हो, इंफॉर्मेशन, सॉरी गैदर या फिर कलेक्ट, कलेक्ट आप इंफॉर्मेशन करते हो, ठीक है। गैदर योरसेल्फ मतलब कलेक्ट योरसेल्फ, अपने आप को, जैसे आप बहुत रुआसे हो रहे हो, आप रो रहे हो, इमोशनल ब्रेकडाउन हो रहा है, तो उस सेंस में कह सकते हैं गैदर योरसेल्फ कर, इसके अलावा कलेक्ट योरसेल्फ। और मस्टर, यानी मस्टर मतलब भी होता है इकट्ठा करना, बट मस्टर किया जाता है करेज, मस्टर करेज, ठीक है। अगला वर्ड है हम्बल। हम्बल मतलब होता है विनम्र, प्लीजेंट्री मतलब बहुत ही प्लीजेंट है, बहुत ही सुहाना है। मॉडेस्ट इसका सिनोनिम हो जाएगा। डिसऑनर करना मतलब बेइज्जती करना, ठीक है। एरोगेंट होता है घमंड, तो डिसऑनर करना डिसरिस्पेक्ट करने से है। हम्बल मतलब विनम्र है, तो करेक्ट एंटोनिम क्या हो जाएगा, arrogant is the correct answer, ठीक है, मतलब जो घमंडी है, ठीक। अब इसके सिनोनिम्स बहुत आवश्यक हैं, ध्यान दीजिए सारे, देखो सारे के सारे वर्ड्स प्रीवियस ईयर में रखे हुए हैं, एक बार हम उनके जितने एग्जाम में प्रीवियस ईयर में आ सकते हैं उनको देख लेते हैं। मीक, कुछ मैं आपको बता देता हूं, इनको ध्यान रख लो आप। मीक, मॉडेस्ट, जेंटल, जेंटील, ठीक है, मीक, मॉडेस्ट, जेंटल, जेंटील, ठीक। ये आप चार सिनोनिम्स तो इसके ध्यान ही रखो। ह्यूमिलिटी मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, ह्यूमिलिटी होता है विनम्रता।
और ह्यूमिलिएशन होता है किसी की बेइज्जती करना, ठीक है। तो मीक, डिफरेंशियल, सम्मान के सेंस में रेस्पेक्टफुल, सबमिसिव है, सबमिसिव भी इसी में लिख लो आप, सबमिसिव, ठीक है। सर्वाइल एटीट्यूड है, सर्वेंट वाला एटीट्यूड है। सबसर्विएंट हम लोग पढ़े थे, कल पढ़ा था हमने सबसर्विएंट, ठीक है। तो meek, modest, submissive, self effacing, अपने आप को नीचा दिखाने वाला, अपने आप को हम्बल रहने वाला, अनएसर्टिव, असर्ट करते हो आप अपनी बात को पुरजोर तरीके से रखते हो, अपने आप को बहुत असर्ट कर रहे हो। अनअसर्टिव है, असर्ट नहीं करते हैं। मॉडेस्ट हैं, अनअज्यूमिंग है, सेल्फ डेप्रिशिएटिंग है, फ्री फ्रॉम वैनिटी, वैनिटी मतलब नखरे दिखाना, तो फ्री फ्रॉम वैनिटी है मतलब नखरे नहीं दिखाते हैं। Hiding one's light under a bushel, ठीक है, बुशल एक मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट एक तरीके का होता है, तो hiding one's light under a bushel, आप अपनी लाइट को बुशल के अंडर छुपा रहे हो, यानी कि आप बहुत ही हम्बल हो। ऑब्सीक्वियस, ये ध्यान रखेंगे, ऑब्सीक्वियस मतलब बहुत ही हम्बल होता है। साइकोफेंटिक, साइकोफेंट होता है, साइकोफेंट, बूट लिकर, आज की तारीख में जितनी भी टीवी मीडिया है, न्यूज़पेपर वाले हैं, सॉरी न्यूज़ चैनल्स हैं, उनमें से किसी भी एक बढ़िया एंकर का नाम याद रख लो, साइकोफेंट अपने आप याद रहेगा, ठीक है। साइकोफेंट, बूट लिकर मतलब जो बहुत ही चापलूस किस्म का व्यक्ति है, चापलूसी करता है, ठीक है। सर्वाइल एटीट्यूड है मतलब सर्वेंट वाला एटीट्यूड है, जी साहब जी साहब, दैट्स सर्वाइल, ठीक है। वर्ब के सेंस में भी हम्बल यूज हो जाता है। For example, I knew he had humbled himself to ask for my help, यानी उसने अपने आप को बहुत विनम्र किया था, अपने आप को बहुत नीचा किया था मेरे से हेल्प मांगने के लिए। तो एंटोनिम हो इसके, अब इस सेंस में इसके सिनोनिम हो जाते हैं ह्यूमिलिएट करना किसी अपने आप को, अबेस करना, किसी की बेइज्जती करना, डिमीन करना किसी को, वर्ब के सेंस में ये सारे इसके सिनोनिम हो जाएंगे। डिमीन करना, नीचा दिखाना, बिलिटिल करना, लोअर करना, डिग्रेड करना, डिबेस करना, मॉर्टिफाई करना, शेम करना, put to shame, abash, subdue, make someone eat humble pie, ये ध्यान रखिए, make someone eat humble pie मतलब उसे बहुत विनम्र करना। टेक डाउन अ पेग और टू, किसी को विनम्र करना। कट डाउन टू साइज मतलब बिल्कुल औकात में लाना, कट डाउन टू साइज मतलब बहुत हम्बल कर देना। सेटल समवन्स हैश मतलब हो जाता है किसी को हम्बल करना। ध्यान रखिए, make someone eat one's humble pie, take down a peg और two, cut down to size और सेटल समवन्स हैश मतलब किसी को हम्बल करना वर्ब के सेंस में। एंटोनिम था हमारा एरोगेंट, तो एरोगेंट के एंटोनिम सिनोनिम्स हमें ध्यान रखना, हमने पढ़ा है कंसीट, हॉटी, ह्यूब्रिस्टिक, ओपिनिएटेड है, इगोटिस्टिक है, इगोइस्टिक है।
ठीक है, फुल ऑफ वन सेल्फ है, सुपीरियर है, ओवर बियरिंग है, पॉम्पस है, शोई है, जैजी है, ऑस्टेंटेशियस है, शुरुआती क्लासेस में हमने पढ़ा था, हाई हैंडेड है, बहुत ही ज्यादा अपने आप को समझता है, ब्लस्टरिंग है, पैट्रोनाइजिंग है, कंडसेंडिंग है, ठीक है, इमोडेस्ट है, लॉफ्टी, स्नॉबी, सुपरशिलियस, ये ध्यान रखना है वर्ड सुपरशिलियस मतलब बहुत ज्यादा नकचढ़ा, ठीक है, स्मग है, too big for one's boots या बिग हेडेड, ठीक है, बिग हेडेड या too one's for one's boots, अपने जूतों के हिसाब से बहुत ज्यादा बड़ी पर्सनैलिटी, अपने आप को बहुत घमंडी समझना, घमंडी होना, समझना क्या, घमंडी है तो कोई समझना नहीं है इसमें कुछ है वो घमंडी, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा एग्जाम्पलरी। तो he gave exemplary performance, exemplary performance मतलब बहुत अच्छी परफॉर्मेंस। तो अनसेटिस्फैक्टरी ये हो गया निगेटिव वर्ड, मतलब असंतुष्ट करने वाली, ठीक है। इमिटेटिव मतलब इमिटेट करना, किसी की नकल करना। फ्लैटरिंग मतलब चापलूसी, वही सेम साइकोफेंटिंग, ठीक है। डिजायरेबल मतलब इच्छुक। तो ये हो गया चापलूसी, ये हो गया नकल, ये हो गया डिजायरेबल। तो एंटोनिम क्या हो जाएगा इसका? एक ही निगेटिव शब्द है, इट इज अनसेटिस्फैक्टरी, ठीक है। अब एग्जाम्पलरी मतलब मैंने क्या बताया, बहुत बेहतरीन, बहुत अच्छा। तो serving as a desirable model या वेरी गुड के सेंस में आ जाता है, ठीक है। तो परफेक्ट, आइडियल, मॉडल, फॉल्टलेस। अब जो फॉल्टलेस है वो फ्लॉलेस भी है, वो इम्पेकेबल है। पेक मतलब डॉट, स्पॉट, इम्पेकेबल जिसपे कोई दाग नहीं है। कंज्यूमेट, इसको मैं भी बताता हूँ। कंज्यूमेट, एक्सीलेंट बहुत अच्छा, आउटस्टैंडिंग बहुत अच्छा, एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस बहुत अच्छी परफॉर्मेंस, एडमायरेबल प्रशंसनीय, कमेंडेबल जिसको कमेंट किया जा सके प्रशंसनीय, लॉडेबल प्रेजवर्दी मतलब बहुत प्रशंसनीय, मेरिटोरियस बहुत अच्छा, ऑनरेबल, ऑनरेबल सम्माननीय, एस्टीमेबल एस्टीम्ड लेटर मतलब सम्मानीय, सम्मानित, अबव या बियॉन्ड रिप्रोच। रिप्रोच मतलब क्या होता है? रिप्रोच मतलब किसी की निंदा करना, बियॉन्ड रिप्रोच मतलब जिसकी निंदा नहीं की जा सके मतलब बहुत अच्छा, ब्लेमलेस जिस पे आरोप नहीं लग सकता, इररिप्रोचेबल, रिप्रोच करना मतलब निंदा करना, इररिप्रोचेबल मतलब इसकी निंदा नहीं की जा सकती, अनइम्पीचेबल, इंपीचमेंट किस पे चलाया जाता है? अभियोग चलाया जाता है, तो अभियोग चला राष्ट्रपति पे, तो अनइम्पीचेबल जिसे इंपीच नहीं किया जा सकता, ठीक है। एंटोनिम इसके हो जाते हैं डेप्लोरेबल, घृणित, अनवर्दी जो वर्दी नहीं है, योग्य नहीं है, ठीक है। इसको आप कह सकते हो unworthy, black sheep, black sheep, that's unworthy, ठीक है। हाँ, कंज्यूमेट करना मतलब होता है किसी चीज को कंप्लीट करना भी होता है, टू कंप्लीट समथिंग।
और बेसिकली ये वर्ड बना है आपका to complete a marriage by having sexual intercourse. So a marriage is not considered legal until a uh, until sexual intercourse is done. So the consummation process is called, so this process called consummation. तो consummate करना मतलब complete करना किसी चीज को। तो बेसिकली ये शब्द मैरिज के लिए बना था, बट वहीं से बाकी चीजों के लिए भी ये वर्ड बन जाता। तो कंज्यूमेट मतलब बहुत कंप्लीट है, परफेक्ट हो गया वो चीज, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? चलिए, तो अब जो हमने आज वीडियो क्वेश्चंस पढ़े हैं एक बार उनका रिवीजन करेंगे and then we will wind this session up, ठीक है जी। पहला वर्ड हमने पढ़ा था डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी मतलब इसका एंटोनिम हो जाता है यूनिफॉर्मिटी, ठीक है। मेलनकोली मैंने आपको बताया है, मेलनकोली के सिनोनिम्स आपको दिखाए। मेलनकोली एफिनिटी मतलब लाइकिंग हो जाता है, empathy, rapport, sympathy, accord, harmony, liking, fondness, ठीक है। In the doldrums, in blue, morose, ये सारे आपको एंटोनिम्स मतलब कराए मैंने आपको। हेयर्स मतलब बताया वो गाड़ी लाश के वास्ते वाली, हेयर से र्यूमर्स, होक्स के लिए आ जाता है, ठीक है। मेलनकोली, पोलाइट आपको मैंने पढ़ाया, एंटोनिम हो जाता है रूड आपका। Polite sober, not drunk, not intoxicated, intoxicated मतलब जो ड्रंक है। Polite, well mannered, civil, courteous, deferential, well bred, gentlemanly, chivalrous, gallant, genteel, cultivated, gracious, suave, यहाँ पर एक लिख सकते हो सुएव, ठीक है, बहुत ही तो सभ्य है, कंसिडरेट है, सिविलाइज्ड है, ठीक है। रूड हो जाता है, एंटोनिम इसका churlish, brazen, brash, impudent, cheeky, audacious, presumptuous, disrespectful, ungracious, unpleasant, brash, disagreeable, ठीक है। इसके अलावा प्रिसाइज, इसका एंटोनिम हमने पढ़ा था रफ, एडिक्वेट प्रचुर मात्रा में, inevitable which can not be avoided, complex, complicate मतलब बहुत मुश्किल, प्रिसाइज, एग्जैक्ट, एक्यूरेट, करेक्ट, एकदम एक्सप्लिसिट, ठीक है। एम्बीवेलेंट जो दो भावनाएं हैं, एम्बिगुअस डबल मीनिंग, एम्बीडेक्स्ट्रस दोनों हाथों से काम कर लेता है। लेफ्ट मतलब फिनिश, लेफ्ट का एंटोनिम राइट भी होता है बट प्रेजेंट, और यहाँ पर ये चीजें हो गई थी। एम्बिशन बहुत है यानी उत्साह है, एम्बिशन लेजीनेस इसका एंटोनिम हो जाएगा, इंटेंट मंशा, ऑब्जेक्ट विरोध, एंजाइटी बहुत परेशान होना। एम्बिशन ड्राइव हो जाता है, determination, desire, enterprise, zeal, commitment, a sense of purpose, aspiration, intention, objective, vocation, desire, ठीक है, टारगेट। सीवियर मतलब बहुत अधिक के सेंस में आ जाता है, इसका एंटोनिम हमने पढ़ा था लेस सीवियर मतलब लेस जेंटल, ठीक है। वोरेशियस मतलब बहुत खाने वाला, सिक बीमार, विदर्ड पत्तियों का मुरझा जाना। Voracious, insatiable, unquenchable, unappeasable, prodigious, omnivorous, compulsive, gluttonous, rapacious, enthusiastic, ये सारे वर्ड हमने पढ़े हैं, ठीक है। एलुसिडेट मतलब किसी चीज को एक्सप्लेन करना, अट्रैक्ट एंटोनिम हो जाएगा डिटर करना, <clears throat> ठीक है। Entice, allure, lure, tempt, charm, win, win over, woo, enchant, entrance, mesmerize, spellbind, captivate, beguile, besmirch, sorry bewitch, seduce, tantalize, dazzle, tickle someone's fancy, turn on, light someone's uh, fire, float someone's boat, make someone's mouth water. Deter करना, डिस्करेज करना, put off, discourage, dissuade, scare, prevent, stop, avert, nip in the bud, fend off, turn aside. Laborious करना, मेहनती होना, स्ट्रेनुअस बहुत अधिक, बाउंडलेस, अनलिमिटेड, इमेंस अधिक के सेंस में आ जाता है, फैसाइल मतलब शैलो, सुपरफिशियल, ठीक है। Trying, arduous, hard, difficult, strenuous, gruelling, exacting, punishing, ठीक है, बहुत ही इर्कसम मुश्किल काम। डिस्पैच करना, एंटोनिम हो जाता है एक्वायर करना, <clears throat> हम्बल होना, बहुत ही विनम्र होना, एरोगेंट घमंडी होना, meek, modest, meek, modest, gentle, submissive, subservient, genteel, sycophant, servile, hiding one's light under bushel, obsequious, free from vanity, unassuming. Verb के सेंस में humiliate, abase, demean, belittle, lower, degrade, disparage, mortify, debase, shame, put to someone, put to shame, make someone eat, make someone eat humble pie, settle someone's hash, cut down to size, take someone, take some, take down a peg or two, ठीक है। एरोगेंट एंटोनिम हो जाता है haughty, conceited, hubristic, hubristic, opinionated, egoistic, full of oneself, superior, too big for one's boot, supercilious, haughty, smug. Exemplary performance बहुत अच्छी परफॉर्मेंस, एंटोनिम हो जाता है अनसेटिस्फैक्टरी परफॉर्मेंस, ठीक है। Exemplary, faultless, impeccable, consummate, excellent, outstanding, exceptional, commendable, laudable, praiseworthy, meritorious, honourable, estimable, ठीक है। यहां तक हमने पढ़ा। अगर आप हमारे बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर आप ये video यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आपको video कैसा लगा। इसके अलावा अगर आप हमारे बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ऑफिसर्स बैच में एनरोल कर सकते हैं। This is the perfect batch for you. इसमें आपको चारों सब्जेक्ट सब कुछ मिल जाता है, rbe की तरफ से जो कुछ भी होगा वो आपको इस बैच में जरूर मिलेगा। तो इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप अंग्रेजी में इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं, if you are from a non Hindi speaking state where you are not comfortable with Hindi, then you can join this batch. In this particular batch the teachers teachers will be teaching everything in English. And अगर आप हिंदी में जीएस पढ़ना चाहते हैं तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। द्रोणाचार्य बैच में एनरोल कर सकते हैं अगर आप रीजनिंग और मैथ्स पढ़ना चाहते हैं। अगर यदि आप सिर्फ इंग्लिश का बैच लेना चाहते हैं then you can join this batch. This batch is completely in English. So if you are from a non Hindi speaking state where you are not comfortable in Hindi then you can join this batch. अगर आप अंग्रेजी को हिंदी में पढ़ना चाहते हैं, जैसे ये video रिकॉर्ड किया गया है, तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। अंग्रेजी की तैयारी अगर आप मेरे से करना चाहते हैं तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे आपको सारे डिटेल्स, पीडीएफ्स एटसेट्रा मिल जाते हैं। अगर आप डेस्कटॉप वर्जन पे हमारे कोर्सेज को एक्सेस करना चाहते हैं तो ये वेबसाइट है, टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन, ज्वाइन कर लीजिए। अगर ऐप डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि वहां पर ही आपको पीडीएफ मिलेगी। पीडीएफ डाउनलोड करने का तरीका मैंने video की शुरुआत में बता दिया है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए कि आपको ये video कैसा लगा। मिलेंगे अगले video में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.